हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड एपिसोड टेन मिस्टीरियस अंगूठी। अब तक, कहानी में अब तक हमने देखा, रेवा कपूर और राज मल्होत्रा जो कि श्रेया का मंगेतर था पिछली लाइफ में before Shreya reborn and Reva Kapoor Shreya की सौतेली बहन, दोनों ही सिंघानिया इंडस्ट्री में बिज़नेस डील के लिए आते हैं। उनकी डील फाइनल भी हो जाती है। दोनों ये जानकर बहुत ही खुश हो जाते हैं। डील मिलने की खुशी में वो दोनों अपने घर चले जाते हैं। इधर मेहरा हाउस में श्रेया एंटीक मार्केट से आकार बहुत थक गई थी, इसलिए वो अपने रूम में फ्रेश होने के लिए जाती है। साथ में ही वो नित्या आंटी जो कि श्रेया की नैनी है, को जूस उसके कमरे भेजने के लिए और मॉम आने के बाद उसे बताने को कहती है। उसके बाद श्रेया अपने रूम में चली जाती है। अब आगे श्रेया अपने रूम में जाकर अपना बैग कमरे में रखे सोफे पर फेंक देती है और बाथरूम में शावर लेने चली जाती है। शॉवर का ठंडा पानी अपने ऊपर पड़ने से श्रेया को थकान से राहत मिलती है। उसे अच्छा लगता है, उसका माइंड भी फ्रेश हो गया था, आखिर सारी थकान जो चली गई थी। शॉवर लेने के बाद श्रेया ड्रेसिंग रूम में जाकर ड्रेस चेंज करती है। उसने बहुत ही कंफर्टेबल शॉर्ट्स और दिलासा एक टी शर्ट पहन लिया था। वो उसमें बहुत ही प्यारी लग रही थी। उसके बाद वो नित्या आंटी ने भेजा हुआ जूस पीती है। अपने बैग जो कि उसने सोफे पर फेंक था उसे उठाकर स्टडी टेबल पर लेकर बैठ जाती है। बैग में से उसने एंटीक मार्केट से लाई हुई अंगूठी निकलती है। वो उस अंगूठी को अच्छे से साफ करती है। साफ होने के बाद वो अंगूठी हीरे की तरह चमकने लगती है। वो एक बहुत ही खूबसूरत अंगूठी थी, जो थोड़ी देर पहले इतनी गंदी लग रही थी, अब वो अलग ही तरह की खूबसूरत अंगूठी में बदल गई थी। श्रेया पहले उसे गौर से देखती है, उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था, पर उसे वो अंगूठी बहुत पसंद आ गई थी, इसलिए वो बिना सोचे समझे उसे अपने राइट हैंड की उंगली में पहन लेती है। वो अंगूठी गोल्ड की थी और उसमें बीच में रेड कलर का रियल डायमंड लगा था, उसमें बहुत ही बरकाई से काम किया था। वो अंगूठी दिखने में बहुत ही अट्रैक्टिव लग रही था। श्रेया के उस अंगूठी को अपने राइट हैंड के रिंग फिंगर में पहने के बाद उसके शरीर में अजीब सी ही ठंडक पहुंचती है, जैसे कोई पावर उसके अंदर जा रही हो और ये उसे पॉजिटिव वाइब दे रही थी। दैट मीन्स एक पॉजिटिव एनर्जी उसके अंदर फ्लो हो रही है, ऐसा उसे आभास होता है। अचानक ही उस अंगूठी में से रेड रंग की रोशनी निकलती है। श्रेया ये सब देखकर सब समझने की कोशिश कर रही थी, तभी उसे कुछ आवाज आती है जो कि कुछ इस तरह की थी, हेलो मास्टर श्रेया, मैं अंगूठी बोल रही हूँ। आपने मुझे खरीदा इसलिए आज से आप मेरे मास्टर हो गई है। अगर आप मेरा इस्तेमाल करना चाहती है तो पहले आपको अपना ब्लड मुझ पर पर ढालना होगा। इससे आप और मैं एक बंधन में बंध जाएंगे। मैं एक तरह की स्टोर रिंग हूँ, उसी के साथ मैं सौ साल पुरानी अंगूठी हूँ। मेरे अंदर आप जितना सामान स्टोर करना चाहती हो वो सब स्टोर कर सकती हो, पर अभी के लिए मेरी स्पेस बस एक 200 स्क्वायर मीटर रूम जितनी है।
मैं आपको ये सब इसलिए बात रही हूँ या आपसे बात कर रही हूँ क्योंकि आपकी आत्मशक्ति जागृत हो गई है, इसीलिए आपको मुझमें से आ रही रेड कलर की रोशनी दिखाई दी, उसे देखकर ही अपने मुझे खरीद लिया था। वैसे भी किसी ने अगर मुझे खरीद लिया होता तो भी वो मेरा पॉकेट जैसा उपयोग नहीं कर सकता, या मैं उनसे कांटेक्ट नहीं कर पाती। आपके अंदर पावर है इसलिए मैं आपसे कांटेक्ट कर पा रही हूँ। जैसे जैसे आपकी शक्ति बढ़ती जाएगी वैसे ही मेरा स्पेस भी बड़ा हो जाएगा। और अगर आप चाहती हो कि मैं किसी को दिखाई न दूँ तो मैं अपने आप को गायब भी कर सकती हूँ। आखिर मैं हूँ ही इतनी ब्यूटीफुल और अट्रैक्टिव और सौ साल पुरानी, तो आप मुसीबत में पड़ सकती है। तो क्या आप मेरा यूज़ करना चाहती हो? मेरे पास पुरानी सौ साल की सारी किताबों का भी संग्रह है जो आपके काम आ सकता, आप जब चाहो तब उसका उपयोग कर सकती हो। तो आप क्या कहती हो मास्टर श्रेया? अंगूठी श्रेया को अपनी खूबियाँ बताने के साथ खुद की ही खुद तारीफ भी करती है। श्रेया तो उस अंगूठी की इतनी सारी बातों को सुनकर पहले ही शौक में गई थी। उसे तो इस बात पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। जो अंगूठी वो एंटीक समझकर एंटीक मार्केट से सौ रुपये में लाई थी वो असल में एक जादुई स्टो अंगूठी है, जो बातें भी कर सकती है और उसे कांटेक्ट भी कर सकती है। उसी के साथ वो उसका यूज़ भी कर सकती है क्योंकि उसको पावर शक्तियाँ मिली थी। वो ये जानकर बहुत ही खुश थी। वो भगवान का शुक्रिया अदा करती है, पहले तो उसे दूसरा जीने का मौका देने के लिए और उसी के साथ शक्तियाँ देने के लिए। वो इसका उपयोग अच्छे काम के लिए ही करेगी, ये वो अपने मन में ठान लेती है। और अपना बदला लेने के लिए रेवा और राज से। बहुत देर से श्रेया का कोई रिप्लाई न आने से अंगूठी फिर से एक बार श्रेया से कहती है, मास्टर मास्टर आप क्या सोच रही हैं? जल्दी से मुझे एक्टिव कीजिए अपने एक बूंद खून से। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया उस अंगूठी की बात से होश में आती है और उसे हाँ कहती है। उसी के साथ वो अपनी उंगली को कटकर एक बूंद खून उस अंगूठी पर डाल देती है। उससे वो अंगूठी पूर्ण रूप से श्रेया के फिंगर में समा जाती है। अंगूठी श्रेया से कहती है, मास्टर अब जब आपको मेरी ज़रूरत होगी तो आप मुझे अपने मन में याद कर लेना, मैं आपके काम के लिए हाजिर हो जाऊंगी। आपने बताया नहीं मैं गायब हो जाऊँ या इसी तरह आपके उंगली में रहूँ। इस पर श्रेया कहती है कि तुम अभी के लिए तो गायब ही रहो, बाद में देखते हैं आगे का। इस पर अंगूठी कहती है, जैसी आपकी मर्जी मास्टर, आपका और कुछ काम है तो बता दीजिए, मुझे अब सोना है। मैंने कितनी सालों बाद इतनी बातें की है, मैं अब थक गई हूँ, मुझे आराम करना है अब। अंगूठी ये सब बहुत ही नाटकीय ढंग से कहती है। श्रेया अंगूठी की बातें सुनकर पहले तो हैरान होती है, फिर बाद में उसे कहती है, मुझे तुम में कुछ तो करना होगा और फिर कुछ निकलना होगा, तो कैसा करना होगा? अंगूठी श्रेया से कहती है, मास्टर ये बहुत ही सिंपल है, आपको बस उस चीज़ को छूना होगा जिसे आपको मेरे अंदर स्टोर करना होगा और मुझे बताना होगा। पर आपको ये सब आपके मन में ही बोलना होगा और अगर कोई चीज़ निकलनी होगी तो बस उस चीज़ का नाम लेना, मैं आपको वो चीज़ आसानी से आपके हाथ में रख दूंगी। चाहे तो आप एक बार ट्राई करके देख सकती हो। अगर आपको मेरे अंदर स्टोर किए हुए चीज़ को देखना है जो कि पहले से ही है तो बता दीजिए, मैं आपको दिखा दूंगी।
श्रेया कहती है, ठीक है तो मैं एक बार ट्राई करके देखना चाहती हूँ कि मैं कैसे तुम्हारे अंदर कुछ स्टो और कोई चीज़ वापस निकल सकती हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट। अंगूठी कहती है, ठीक है मास्टर, अब आपको जो चीज़ स्टोर करनी है उस पर हाथ रखो और मुझे बताओ, फिर मैं उसे स्टोर कर दूंगी। श्रेया कहती है, ठीक है फिर। वो अपने रूम में इधर उधर देखती है, उसे समझ ही नहीं आ रहा था कौन सी चीज़ स्टोर करूँ। फिर वो अपनी सामने टेबल पर रखी हुई बुक देखती है, वो उस बुक पर हाथ रखती है और अपने मन में अंगूठी को उसे स्टोर करने के लिए कहती है। अचानक वो चीज़ उसके सामने से गायब हो जाती है, यानी कि वो अंगूठी की स्पेस स्टोर में जा चुकी थी। श्रेया फिर उस अंगूठी को उस बुक को बाहर निकालने को कहती तो वो बुक श्रेया के हाथ में आ जाती है। श्रेया कहती है, ये तो बहुत ही अच्छा है, मैं तुमसे बहुत ही खुश हूँ। अब मुझे अपने अंदर का स्पेस और क्या क्या स्टोर है वो दिखाओ। अंगूठी श्रेया से कहती है, तारीफ के लिए शुक्रिया मास्टर, ये जानकर खुशी हुई कि आप मुझे से संतुष्ट है। अब मैं आपके सामने मेरी स्पेस दिखाती हूँ और उसमें स्टोर की हुई चीज़ें आप अपनी आंखों के सामने या फिर आंखें बंद कर कर भी देख सकती हो। अंगूठी के इतना कहने के बाद श्रेया को अपने आंखों के सामने एक रूम जितना स्टोर स्पेस दिखाता है जिसमें मैं बहुत सी पुराने जमाने की बुक स्टोर की हुई है। आयुर्वेद, जड़ी बूटी की, योग अभ्यास ऐसी ही बहुत सारी प्राचीन विद्याओं की बुक्स थी। साथ ही में कुछ सोने के आभूषण, हीरे, माणिक, रूबी भी थे। श्रेया ये सब देखकर खुश हो गई, वो इससे बहुत अमीर बन जाएगी। वैसे पहले ही उसके पास बहुत सारे पैसे थे, पर उसकी मॉम के थे, यानी कि कहा जाए तो उसके ही थे, पर वो अपने बलबूते पर कुछ करना चाहती थी। श्रेया अंगूठी से कहती है, वाह, तुम तो बहुत ही काम की चीज़ हो। अंगूठी कहती है, थैंक यू मास्टर, क्या अब मैं सोने जाऊँ? श्रेया कहती है, ठीक है जाओ, पर जब मैं बुलाऊँ तब आ जाना। अंगूठी श्रेया से कहती है, जी मास्टर। ही फ्रेंड्स, आज के लिए बीएस इतना हाई, कल मिलते हैं फॉर एक न्यू एपिसोड के साथ। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। देखते रहिए कहानी में आगे क्या होता है।